सब्सक्राइब कीजिए एसके ओफिसियल टेक को और दबाएए इस बेल के आइकोन को ताकि आप देख सके हमारे नए विडियो सबसे पहले इस विडियो में हम जानेंगे विवो के फोन में डायल पेड नहीं खुल रहा है तो इस प्रॉबलम को कैसे ठीक कर सकते हैं तो चलिए विडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम डायल पेड को ओपन करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हो जैसे ही हम डायल पर क्लिक करते हैं यहां पर यह आप्शन दिखा रहा है और हम किसी को फोन नहीं लगा पा रही हैं तो इसे हम कैसे ठीक करेंगे तो उसके लिए आपको phone की setting में जाना होगा, यहाँ पर आपको निचे scroll करना है, उसके बाद आपको application and permission पर click करना होगा, यहाँ पर आपको app manager पर click करना है, उसके बाद आपको more पर click करना होगा, यहाँ पर आपको show system पर click करना है, उसके बाद आपको निचे स्क्रोल करना होगा यहाँ पर आपको फोन पर क्लिक करना है अगर आपके इसमें यहाँ पर दो फोन दिखा रहा है तो आपको इस डार्क ग्रीन वाले फोन पर क्लिक करना है उसके बाद आपको परमिशन पर क्लिक करना होगा यहाँ पर आप देख सकते हो denied के निचे ये option दिख रहे हैं इसका मतलब है कि इन सभी की permission allow नहीं है तो आपको इन सभी की permission को allow करना होगा तो अभी हम एक एक करके इन सभी की permission को allow करते हैं यहाँ पर हमने सभी permission को allow कर दिया है उसके बाद आपको bake आना है यहाँ पर आपको permission management पर click करना है उसके बाद आपको default app setting पर click करना होगा यहाँ पर आपको phone पर click करना है तो यहाँ पर ये true color set होता है तो आपको इस phone को select करना है, तो अभी हम इस phone पर click करते हैं, तो ये select हो जाएगा, और अगर आपके इसमें पहले से ये phone select है, तो आपको इसे कुछ नहीं करना है, उसके बाद आपको पूरा बेक आ जाना है, तो अभी हम फिर से dial paid को open करते हैं, तो आप देख सकते हैं, dial paid open हो गया है, तो बस इस video में इतना ही,